ये बात मैंने नोटिस की बंबई में हमारे बंबई में कुछ अजीब बात है कि मैंने बहुत पहले नोटिस किया कि फूल जो होते हैं ये भी हिंदू और मुसल्मान हो गए है अब गेंदे का फूल जो है वो मंदर में जाएगा और लीली का फूल मजार पे जाएगा ये एक् बटवारा हो गया। नफरदों का असर देखो जानवरों का बटवारा हो गया। गाए हिंदु हो गई Brain और मुसल्मान हो गया। इह पेड़ ये पत्ते शाकें भी प्रिशा हो अगर परिंदे भी हिंदू और मुसल्मान हो जाएं सुखे मेवे भी ये देखकर हैरान हो गए नजाने कब नारियल Hंदू और खजूर मुसल्मान हो गए जिस तरह से धर्म मजभ़ब के नाम पे हम रंगों को भी बाटते जा रहे हैं जिस तरह से धर्म मथब के नाम पे हम रंगों को भी बाटते जा रहे हैं कि हरा मुसल्मान का है और लाल हिंदू का रंग है तो वो दिन दूर नहीं जब सारी की सारी हरी सब्थियां मुसल्मानों की हो जाएंगी और हिंदूों की हिस्से बस टमाटर और गाजरी आएंगे अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये तर्बूस किसके हिस्सों में आएगा ये तो बिचारा उपर से मुसल्मान और अंदर से हिंदू रह जाएगा यह बात मज़ाख में कही है लेकिन बड़ी गहरी बात है और आज हम सब को हमारा मुल्क जिस दौर से गुजर रहा है मैंने शुरुआत की मेरे माम की तारीच से और मजभ की जो बाते करनी थी लेकिन लेके आया हूँ यहां पे कि आज जो सबसे बड़ा डेंजर इस मुल्क को है वो यह बटवारा है और जो जहर घोल रहे हैं लोग एक दूसरों के दिलों में यह मजभ का नाम लेकर तो मेरी सिर्फ जहां तक है टीवी वाले हैं और जहां तक है प्रोग्राम जा रहा है मेरी इलतिजा यह है कि ऐसे लोगों से बहुत दूर रही है और अपने बच्चों को भी ऐसे लोगों से बहुत दूर रखी है क्योंकि अगर इस देश की भलाई और सफलता चाहते हैं त इनकी जहनियत को हमारे घरों से, हमारे बच्चों से, हमारे बीवियों से बहुत दूर रखे.